हर इंसान की एक पर्सनैलिटी होती है, उसकी एक खासियत होती है और जब वो अपने उस रूप में आता है तो वो लोगों को सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है। अब जॉनी लीवर एक एक्टर के तौर पर भले इरफान खान जैसे सीरियस रोल कर लें, लेकिन उनका बेस्ट पार्ट उनके अंदर से तभी निकलेगा जब वो कॉमेडी करेंगे। धोनी भले बॉलिंग भी कर लेते हो, लेकिन जब बल्ला उनके हाथ में आता है तो दर्शक सबसे ज़्यादा तालियां बजाते हैं। मोदी जी राजनीति में भले कितने भी बैलेंस्ड बयान देते रहें, लेकिन जब कभी हिंदू की बात वो करते हैं, उनका व्यक्तित्व लोगों को सबसे ज़्यादा पसंद आता है। और हाल ही में उनके दिए गए भाषण में वो Narendra Modi नजर आया जैसा लोग 10 साल से एक्सपेक्ट कर रहे थे, यानी पहली बार उन्होंने खुलकर मुस्लिम्स पर बोला। उन्होंने कहा कि पहले जब इनकी सरकार थी तो कहते थे कि देश की संपत्ति पर सबसे पहला अधिकार मुस्लिम्स का है, इसका मतलब है ये आप सब की, उनका इशारा हिंदुओं की तरफ था। उन्होंने कहा कि आपकी संपत्ति इकट्ठा करके किसको बांटेंगे, जिनके ज्यादा बच्चे हैं उनको बांटेंगे, घुसपैठियों को बांटेंगे। इस बार उनका इशारा ममता दीदी द्वारा भारत में लाए जा रहे रोहिंग्या की तरफ था, जिनके बलबूते ममता बनर्जी सत्ता में बनी हुई हैं। आगे वो बोले कि क्या आपको मंजूर है कि आपका पैसा घुसपैठियों को दिया जाए? कांग्रेस का मैनिफेस्टो कह रहा है कि वो माताओं और बहनों के सोने का हिसाब करेंगे, जानकारी लेंगे, फिर वो उस संपत्ति को बांट देंगे। यहाँ उन्होंने मंगलसूत्र तक छीन लेने की बात भी कही। अब इसमें चर्चा लायक बहुत सी बातें हैं। पहले तो मनमोहन सिंह के बयान की बात करते हैं। जब 2007 में, यानी आज़ादी के 60 साल बाद भी मनमोहन सिंह ये बयान देते हैं कि राष्ट्र की संपत्ति पर पहला अधिकार मुस्लिम्स का है। ये वाक्य ही अपने आप में जहरीला है। 1947 के बंटवारे के बाद जब पाकिस्तान बन चुका था, मुस्लिम्स के लिए एक अलग राष्ट्र बन चुका था, उसके बाद भी अगर भारत का प्रधानमंत्री कहता है कि यहाँ की संपत्ति पर पहला अधिकार मुस्लिम्स का है, तो ऐसे लोग कितने भी बड़े ज्ञानी हो, वो जूत पत्रम के योग्य ही हैं। यहाँ इफ बट नहीं चलेगा। सोचिए 2007 में देश का हिंदू किस कदर सोया पड़ा था कि कांग्रेस के चमचे प्रधानमंत्री द्वारा इस तरह की बात का 5 सेकंड के लिए भी विरोध नहीं कर पाया था। तो अगर Narendra Modi जी ने 2024 में ये बात याद दिला दी तो इसमें कुछ गलत नहीं था। ये बताकर उन्होंने जनता को आगाह किया है कि अगर कांग्रेस सरकार में दोबारा आती है तो प्राथमिकता मुस्लिम को मिलेगी, हिंदू को नहीं। और इस वक्त जब दोनों पार्टियों के लिए इलेक्शन do and die वाला मामला बन चुका है, तो फिर जितने भी अस्त्र का प्रयोग किया जाए वो कम होगा। Narendra Modi भले ही मंदिरों में जाते हैं, माथे पर तिलक लगाए अक्सर दिख जाते हैं, लेकिन आम जनता को उनका हिंदू प्रेमी रूप ज्यादा भाता है, जो प्रधानमंत्री बनने के बाद देखने को नहीं मिला था। हिंदू और मुस्लिम को बैलेंस्ड वे में तो वो ट्रीट करते दिखे हैं, ऐसे में जब वो खुलकर मुस्लिम का विरोध करते हैं तो निश्चित तौर पर इसका सीधा असर इलेक्शन पर पड़ेगा।
अब आगे उन्होंने कांग्रेस के मैनिफेस्टो से एक लाइन निकाली जहां कांग्रेस ने कहा है कि वो सर्वे कराएंगे और पता करेंगे किसके पास कितना धन है और फिर उसे सब में बांट देंगे। Rahul Gandhi ने भी अपने भाषण में कहा है कि वो एक्सरे कराएंगे और पता करेंगे कि हिंदू के पास कितना पैसा है और उसे बांट देंगे। ऑफ कोर्स जब हिंदुओं के पैसे की बात कर रहे हैं तो मुस्लिम्स में बांटने की बात कर रहे होंगे और इस तरह से वो 2007 में मनमोहन सिंह के दिए बयान की पुष्टि करते हैं कि राष्ट्र संपत्ति पर पहला हक मुस्लिम्स का है। अब मंदबुद्धि बालक राहुल बाबा को लगता है कि जैसे उनके पास दादी नाना के घोटाले करके बनाई संपत्ति अपने आप आ जाती है, उसी तरह से सबके पास जो पैसे हैं, जो अमीर हैं, वो पैसे आसमान से बरसे थे। अरे पप्पू गांधी जी, लोगों ने मेहनत की है, कड़ी मेहनत की है, तब जाकर उन्होंने पैसा कमाया है और आप यूं ही उनके पैसे लेकर खैरात में बांट दोगे? हलवा समझा है क्या? वो टैक्स पेयर्स हैं, जो कमाते हैं उसका टैक्स सरकार को देते हैं। तो I guess कि प्रधानमंत्री का ये पैतरा भी सटीक बैठता है। उसके बाद उन्होंने घुसपैठियों पर निशाना बनाया। ऑफ कोर्स यहाँ रोहिंग्या मुस्लिम्स की बात हो रही है, जो अब हमारे देश का माहौल खराब करने की कोशिश कर रहे हैं, हमारे खून पसीने की मेहनत से दिए टैक्स के पैसों से फायदा उठा रहे हैं। तो मोदी जी के भाषण में वजन था और सही समय पर सही निशाना वो लगा चुके हैं। इलेक्शंस के प्रथम चरण में Social Media पर थोड़ी उदासी छाई रही कि वोटिंग्स ज्यादा नहीं हुई है या बीजेपी को इतने वोट्स नहीं मिल रहे हैं एंड ऑल। तो this can be a reason कि आने वाले वोटिंग को दुरुस्त करने के लिए मोदी जी अपने असली अवतार में आ जाएं और लोगों को आकर्षित करें। हालांकि प्रधानमंत्री के अपने पूरे कार्यकाल में उन्होंने कभी आज तक मुस्लिम के खिलाफ इतना स्पष्ट भाषण तो नहीं दिया है, तो निश्चित तौर पर यह भाषण एक दाव की तरह यूज किया गया है। पहले चरण की वोटिंग में वो जोश नहीं दिखा जैसा दिखना चाहिए था और अब अगली वोटिंग 26 अप्रैल को रखी गई है। इस दिन 13 स्टेट्स में वोटिंग होंगी। अब पहला फैक्टर गर्मी तो है ही, जिसके कारण कुछ वोटर्स वोट देने में आनाकानी करते हैं। दूसरा, अगर मैं बिहार की बात करूं, जहां पहले चरण में भी कम वोटिंग देखने को मिली थी, यहां पर 26 अप्रैल को बहुत ज्यादा शादियां हैं। शादी वाले घर के लोग वोटिंग नहीं करेंगे, शादी में आए उनके रिश्तेदार जो दूसरे कॉन्स्टिट्यूएंसी से आए होंगे वो वोट नहीं कर पाएंगे। तीसरी बात, इस दिन शुक्रवार है, मुस्लिम्स का नमाज पढ़ना भी कम वोटिंग का एक फैक्टर हो सकता है। तो आने वाले वोटिंग डेज से भी ज्यादा आशाएं नहीं है, तो बूस्टअप के लिए भी हो सकता है कि मोदी जी ने ये सब बातें बोली हो। जो भी है, बट ये एक मास्टर स्ट्रोक कहा जा सकता है। जय हिंद, वंदे मातरम।